नमस्कार पुन्ह सोदेसी उचार में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों चोट लग जाने पर मोच या सूजन आ जाते हैं उसके लिए हमें क्या करना चाहिए आये जान लेते हैं इसके लिए पहला प्रयोग है लकड़ी पत्थर जैसे चीजों से ठोकर लगने के बाद जो सूजन आ जाती है उस पर हल्दी और खाने वाले चूना एक साथ पीस कर गर्म लेब करने से अथवा इमली के पत्थों को उबाल कर बादने से सूजन खत्म हो जाता है दूसरा प्रयोग है अर्णी के उबाले हुए पत्तों को किसी भी प्रकार की सूजन पर बादने से तथा एक ग्राम हाथ की पिसिवी हल्दी को सुबह पानी के साथ लेने से सूजन दूर होती है तीसरा प्रयोग मोच अथवा चूट के कारण खून जम जाने यवं गांट पढ़ जाने पर बढ़ के कोमल पत्तों पर सहद लगा कर बादने से लाब होता है चौथा प्रयोग है इसके लिए जामून के बिच्छ की छाल के काड़े से गरारे करने से कले की सूजन में पैदा होता है सूजन में करेले का साथ लाफ़त है ऐसे ही स्वासप्रत जानकारियों के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्स्थ्थ करें झाल झाल झाल